नमस्कार किसान भाइयों, आज हम बात करेंगे Vardhman रायपुर की जो थ्रेसर बनाई जाती है उसकी ये multi crop paddy special thresher के बारे में। इसकी हम पूरी डिटेल जानेंगे, क्या इसके अंदर दिया गया है, क्या-क्या चीज़ें इसके साथ आती है और इसे किस तरीके से डिज़ाइन किया गया है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप देखेंगे तो ये जो थ्रेसर है, एक कलर जो है येलो और दूसरा कलर है इसका रेड, मतलब पीले और लाल कलर में इसे डिज़ाइन किया गया है। आप देख सकते हैं फ्रंट में आप यहाँ पर जाली दी गई है, उसी के नीचे आपको तीन फैन अलग-अलग दिख रहे होंगे जिसे आप अपनी हाथ हिसाब से हाइट एडजस्ट कर सकते हैं। और अगर आप सामने देखेंगे तो इसमें हिंज लगाया गया है जो कि थोड़ा सा मुझे पतला लगाई दिखा। अगर हम इस थ्रेसर की बात करें तो ये 750 चक्कर पर, मतलब 750 आरपीएम पर काम करती है। वहीं अगर हम इसके ड्रम साइज़ की बात करें तो इसका छत्तीस बाय बासठ का ड्रम साइज़ दिया गया है और इसके अंदर आपको दो जालियाँ मिलती है, मतलब दो फसल अलग-अलग के हिसाब से आपको जालियाँ मिल जाएंगी। जो भी फसल हो आपकी, आप उस हिसाब से इसकी जाली ले सकते हैं। उसी के साथ अगर हम बात करें इसके फ्लाई व्हील की, तो इसका जो फ्लाई व्हील है, दो फ्लाई व्हील दिए गए हैं, एक पीछे साइड दिया गया है, एक आगे साइड दिया गया है। और उसके सामने आप देखेंगे कि दो इसके अंदर बेल्ट दिए गए हैं जो कि हमारे आरपीएम देने के लिए है। वहीं अगर आप देखेंगे तो एक पट्टा और दिया गया है जिससे हमारा चलना चलता है। और फ्रंट में आप देखेंगे तो टोटल तीन बेल्ट दिए गए हैं जिससे हमारे ट्रैक्टर की पावर फ्लाई व्हील के ऊपर जाती है। वहीं अगर फ्लाई व्हील की बात करें तो ये 125 केजी का एक फ्लाई व्हील है, ऐसे इसमें दो फ्लाई व्हील लगाए गए हैं। साइड से आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको थोड़ी बैचिंग मिल जाएगी Vardhman की। उसी के साइड से आपको एक ये सूप टाइप का दिख रहा होगा, इसमें आप अपनी फसल की धार भी रख सकते हैं। जैसे आपकी ज़्यादा कचरा आ गया हो तो आप इसमें डबल से डाल के उसकी ग्रेडिंग भी कर सकते हैं। वहीं अगर आप देखेंगे तो ये पराली के लिए है और अगर आपको भूसा बनाना है, किसी फसल का ज़्यादा सूखी हुई फसल है, तो आप इसका ये ढक्कन लगाकर भूसा भी बना सकते हैं। ऐसा इसके अंदर सिस्टम दिया गया है। उसी के साथ अगर आप देखेंगे नीचे साइड तो नीचे आपको दिख रहा होगा कि इसके अंदर एक और ढक्कन टाइप का है जिससे कि आप अपनी पराली की सेटिंग को कम ज़्यादा कर सकते हैं। वहीं इसके अंदर टोटल seven fan दिए गए हैं, मतलब सात पंखे वाला मॉडल दिया गया है, जिसमें से एक है वो कचरा फेंकने वाला है, उसके साइड से दूसरा जो है वो बगदा क्लीनिंग करने वाला है जिसे परोसी भी कहा जाता है। उसके बाद जितने भी हैं वो सब सफाई के लिए दिए गए हैं, जिसमें आप देख सकते हैं तीन फैन एक साथ लगाए गए हैं जो कि सफाई के लिए दिए गए हैं। और एक फैन आपको छोटा सा दिया गया है जो साइड में है। वो जो फैन है वो क्या करता है कि जो आखिर में जो कचरा आ जाता है, क्योंकि कुछ ना कुछ कचरा तो बच ही जाता है जो फीडर रहते हैं उनसे, तो उसे वो क्लीन करके बाहर फेंकता है। जैसे ये सातवें नंबर का जो फ़ैन है, इसकी मैं बात कर रहा हूँ कि ये इस तरीके से काम करता है।
वहीं अगर आप बाकी फैंस को देखेंगे तो ये सीधे चलने के ऊपर लगाए गए हैं, ताकि चलने के ऊपर जैसे काटली वगैरह आए तो ये उसे ऊपर उठाकर बाहर फेंक दें। और इसको आप अपने हिसाब से एडजस्ट कर सकते हैं। हर एक के अंदर बोल्ट दिए गए हैं जिससे आप इसे ऊपर नीचे कर सकते हैं। उसी के साथ अगर हम इसके टोटल वेट की बात करें तो इसका 1740 केजी का वेट दिया गया है, मतलब इसके अंदर 1740 केजी का टोटल वजन आता है, जो कि ये multi crop plus paddy special thresher नाम से vardhman चलाती है। वहीं अगर आप फ्रंट में देखेंगे तो इसका थोड़ा सा मुझे ये चीज़ ही कमज़ोर लगी है कि जो अटैचमेंट का सिस्टम दिया गया है, मतलब जहाँ से आप ट्रैक्टर से अटैच करते हैं, वो थोड़ा सा इसमें हल्का पतला दिया गया है। उसी के साथ अगर हम बेरिंग्स देखें तो काफ़ी अच्छे बेरिंग लगाए गए हैं। अब इनके अंदर की कंपनी तो हमें पता नहीं चल पा रही है, लेकिन अच्छे ठीक ठाक दिखाई दे रहे हैं। ये जो मॉडल है ये पैडी multicrop है। इसके अंदर आपको सूप लगाने का मौका भी मिलता है, मतलब आप सुपड़ा भी लगा सकते हैं, सूप जो इसमें लगा हुआ है। और अगर आपको हॉपर लगाना है तो इसके अंदर हॉपर भी लग जाता है। दोनों ही चीज़ें आपको मिल जाती है, जैसा आपको चाहिए उस हिसाब से ये आपको अवेलेबल हो जाएगा। उसी के साथ आप देख रहे होंगे तो इसके अंदर दो जालियाँ मिलती है और सामने आप देख रहे होंगे तो ये जो सामने है चांद दिया गया है, ये आप अपनी हिसाब की फसल से उसे एडजस्ट कर सकते हैं कि कैसा चांद आपको चाहिए और कैसी स्पीड उससे चाहिए। उसी के साथ आपको इस जो हॉपर है इसके अंदर सामान लाने के लिए, गर्दा लाने के लिए भी चांद दिए गए हैं। अगर आपको बिल्कुल भी नहीं चाहिए तो वो पूरी तरीके से कसा भी जाते हैं। अगर आपको आधा खोलना है, थोड़ा सा कचरा इससे बाहर फेंकना है तो आधा चांद भी इसके अंदर कसा जाता है। ऐसा ऑप्शन इसके अंदर दिया गया है। तो ओवरऑल अगर हम देखें तो काफ़ी अच्छी डिज़ाइन इसकी दी गई है। इसके साथ में आपको दो चलने भी मिलते हैं, वो आप अपनी फसल के हिसाब से सेलेक्ट कर सकते हैं, वो ऑप्शन भी इसके अंदर दिया गया है। उसी के साथ अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा vardhman की ब्रांडिंग, नीचे उनके व्हाट्सएप नंबर सर्विस के लिए, जो भी आपको सर्विस अगर लगे, किसी को कोई प्रॉब्लम आए तो इन नंबरों पर आप कॉल करके इनकी सर्विस ले सकते हैं। उसी के साथ आप सामने एक छोटी जाली देख रहे होंगे, ये जाली फसल के हिसाब से चेंज भी हो जाती है। और इस फ़ैन के अंदर भी एडजस्टमेंट का सिस्टम है, मतलब आप ऊपर नीचे कर सकते हैं। जो सातवें नंबर का फ़ैन दिया है, अगर आपको ज़्यादा हवा चाहिए तो नीचे कर दो, आपको कम हवा चाहिए तो ऊपर कर दो, मतलब एडजस्टमेंट का सिस्टम लगभग हर एक फ़ैन के अंदर दिया गया है। जैसे कि मैं दिखा रहा हूँ, ये पूरे फैंस जो हैं इनके अंदर भी वेल्डिंग काफ़ी अच्छी लगी हुई है। थोड़ा सा पेंट आपको ऐसा लगेगा कि पेंट जो है वो सही तरीके से नहीं किया गया है, तो मैं चाहता हूँ कि कंपनी थोड़ा सा इनका पेंट इम्प्रूवमेंट करे, थोड़ी सी फिनिशिंग इसके अंदर अच्छी लाए, ताकि और ज़्यादा अच्छी हमारे को ये थ्रेसर दिखाई दे। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो इसके जो टायर हैं ये सात उन्नीस के दिए गए हैं, मतलब थोड़े बड़े टायर दिए गए हैं और थोड़े से पतले भी दिए गए हैं। यहाँ पर ये विंडो का सिस्टम दिया गया है, आप इसे खोल के नीचे कर सकते हैं और देख सकते हैं कि आपका चलना भराया तो नहीं है। उसी के साथ आप साइड से भी इसे ऊपर नीचे कर सकते हैं। ओवरऑल अगर आप देखेंगे तो ये थ्रेसर काफ़ी अच्छी बनाई हुई है। बाकी जो इसकी खेत में क्लैरिटी है वो तो आप सब जान सकते हैं कि Vardhman इस चीज़ में तो नाम से चलता है कि थ्रेसर जो है खेत में अच्छा परफॉर्म करती है।